संजौली महाविद्याले में शनिवार को छात्र संसद का आयोजन किया गया इस छात्र संसद में राश्टर की राजनीती को मजबूत करने और युवाओं को सही नेत्रितों की जानकारी देनी का प्रयास किया गया हिमाचल प्रदेश छात्र संसत के एक्जिक्यूटिव डारेक्टर सुधानशु ठाकुर ने बताया कि इस संगोष्टी का मुख्य उदेश्य युवाओं के अंदर नेतित्व कुशलता की भावना को जागरित करना है उन्होंने कहा कि युवा हमारा भविष्चे ही नहीं बलकि वर्तमान भी है और यदि युवा समाजिक और राजनितिक कारियों में आगे आएगा तबी हमारा देश तरक्की करेगा उन्होंने कहा कि हर साल हिमाचल की चातर नेता संगोष्टी में भाग लेते हैं लेकिन इस वर्ष सबसे अधिक मात्रा में चातर नेता संगोष्टी का हिस्सा बने है उन्होंने संगोष्टी में भाग लेने के लिए छातर निताओं और अफसर प्रदान करने के लिए राज्य सरकार का आभार जताया है हिमाचल प्रदेश स्टूडेंट पार्लियमेंट जो की हिमाचल प्रदेश छातर संसद है ये भारती छातर समस्द से प्रेड़ना लेकर हमने गठित किया है और इसी का हम ये आज यहां पर संभोष्टी जो ये अधिवेशन है ये करवा रहे है और इसका जो मेन जो हमारा एम है जो हमारा उदेशय है वो ये है कि हम यवाओं के अंदर नेतम शजजिवी कोशन दा की भावना को उजागर करें जो हमारे देश का यूथ है हमारे हीमाचल का यूथ है वो अपने आपको politics में और social activism में आगे लाए क्योंकि जो youth है जब वो आगे आएगा तो society अपने आप grow करेगी क्योंकि youth future है हमारी country का in fact present भी हमारी country का youth ही है और यहाँ पर जो यह हम deviation कर रहे हैं इसका अभी पहला session जो है वो drug abuse के उपर है दुसरा session woman empowerment पे है तुसरा session हमारे हमाचल के लिए preserving the identity of हमाचल है और जो चौता session है वो है quality education के लिए और इसके लावा जो यहाँ पर इसकी main beauty है जो इस अधिवेशन की जो मतलब बाकियों से अलग चीज़ है वो है इसका parliamentary session parliamentary session में हमने लगबग 9 ministries के अंडर अलग अलग topics रखे है और जो student leaders यहाँ पर participate कर रहे है वो उनमेंसे अपनी मर्जी से किसी ना किसी topic पर discussion करेंगे और वो वहाँ पर अपने resolutions को पेश करेंगे फिर जो resolutions होंगे उन resolutions को हम विधान सवा में और माननी मुख्यमंतरीजी के पास पेश करेंगे और इसके अलावा यहाँ पर एक March of democracy होगा जिसमें संजॉली से लेकर लकटबजार तक हमारे यूवा है वो मार्च करेंगे